दोस्तों, welcome to my channel e-Duniya Knowledge. आज हम लोग यूजीसी द्वारा कंडक्ट नेट का पेपर पॉलिटिकल साइंस को डिस्कस कर रहे हैं। यह पेपर जो है जून 2007 का पेपर है। इसके पहले हमने ऑलरेडी 2004 से लेकर के 2006 तक का पेपर डिस्कस कर दिया है। आप जा कर के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और यह हम सीरीज चला रहे हैं। हम टोटल जो NTA कराया है वहाँ तक का पेपर डिस्कस करेंगे। पहला पार्ट हमारा जो है यूजीसी द्वारा जो कंडक्ट है 2004 से लेकर 2012 तक का पेपर डिस्कस करेंगे। उसके बाद सीबीएसई द्वारा और फिर उसके बाद NTA नेट द्वारा। और यह पेपर या सीरीज क्यों इम्पोर्टेंट है यह हम पहले भी बताए हैं, लेकिन दोबारा बता देते हैं, क्योंकि जो NTA का पैटर्न है वो कहीं ना कहीं जब यूजीसी कराता था उस पैटर्न पर ही बेस्ड है। तो यहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे जो इस समय NTA पेपर करा रहा है उसके आइडियाज़ मिलेंगे, और बहुत सारे क्वेश्चंस जो है रिपीटेड होते हैं और टॉपिक्स भी सिमिलर ही होते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। और यह पेपर हम हिंदी में डिस्कस कर रहे हैं, अगर इंग्लिश में भी चाहते हैं कि आप लोग पेपर डिस्कस किया जाए तो कमेंट करके बताइए, इंग्लिश में भी हम शुरू कर देंगे। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नैतिकता को राजनीति से किसने पृथक किया? ऑप्शंस हैं आपके अरस्तु, मैकियावेली, हॉब्स, लॉक। तो सही आंसर है मैकियावेली। मैकियावेली ने जो है सर्वप्रथम उसने जो है धर्म और राजनीति में स्पष्ट विभाजन भी किया था। और मैकियावेली जो है न तो ईसाई धर्म की मान्यताओं को स्वीकार कर किया और न ही वह दैवी कानूनों के अस्तित्व को स्वीकार किया। और वह इस बात से भी इनकार कर दिया कि जो मानव का कोई पारलौकिक उद्देश्य भी है। और उस यह जो धर्म और नैतिकता के संबंध में कहा जाता है कि मैकियावेली ने जो है पंथ निरपेक्ष राजनीति का आधार रखा था। तो इस प्रकार से उसने क्या कहा था कि मैकियावेली ने चर्च और राज्य के मध्य जो है पूर्ण पृथक्करण का समर्थन किया, और यह जो है कॉन्सेप्ट जो है मैकियावेली का है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से किस संकल्पना की आलोचना स्वतंत्रता के विरोधाभास के रूप में की गई है? ऑप्शंस हैं आपके प्लेटो का जस्टिस, लॉक का गवर्नमेंटल कॉन्ट्रैक्ट, रूसो का जनरल will, Rawls का डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। तो सही आंसर आपका हो जाएगा रूसो का जनरल will. कैसे? रूसो की सामान्य इच्छा समाज के विभिन्न जो व्यक्तियों के उद्देश्यों की इच्छाओं का योग है, और जो सभी नागरिकों की वह इच्छा जिसका उद्देश्य सामान्य हित हो, सामान्य इच्छा कहलाती है। तो यह जो आलोचना है, यह संकल्पना की आलोचना जो है स्वतंत्रता के विरोधाभास के रूप में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, मानव सॉरी राजनीति मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्याओं से निपटने की प्रक्रिया है, यह किसने कहा है? अरस्तु, Gettell, Harold Lasswell, Herbert J Spiro. तो सही आंसर आपका हेराल्ड लासवेल है। कैसे है कि हेराल्ड लासवेल ने कहा है कि राजनीति मानव समुदाय द्वारा अपनी समस्याओं से निपटने की प्रक्रिया है। Lasswell, Mosca, Schumpeter, C Wright Mills जो है, यह जो है अभिजन सिद्धांत के समर्थक हैं और अभिजन जो सिद्धांत के समर्थक होते हैं वह किसी समुदाय के लघु अल्पसंख्यक होते हैं जो महत्वपूर्ण राजनीतिक पदों को धारण करते हैं और वह उनका जो है ये इसी को इलीट इलीट वर्ग भी कहा जाता है। नेक्स्ट, राजनीति विज्ञान एक उपशाखा के रूप में तुलनात्मक राजनीति के विकास में निम्नलिखित में से किसने योगदान किया है? ऑप्शंस हैं आपके आर्थर बेंटले, ग्राहम वलास है, हेराल्ड लास्की और आर टी मैकेंजी। तो सही आंसर आपका हो जाएगा हेराल्ड लास्की। हेराल्ड लास्की ने जो है राजनीतिक विज्ञान की एक उपशाखा के रूप में तुलनात्मक राजनीति के विकास में निम्नलिखित जो निम्नलिखित योगदान दिया हुआ है। और हेराल्ड लास्की ने जो है राजनीति विज्ञान के जो जो योगदान दिया उसमें क्या है, क्या क्या पॉइंट आ जाएंगे? तुलनात्मक राजनीति में जो है परंपरागत उपागम, जिसमें राजनीतिक व्यवस्थाओं और प्रक्रियाओं की वास्तविकता को समझने में योगदान दिया, वर्तमान उपागमों के प्रतिपादक में सहायक नहीं हुए, उसमें उन्होंने यो हेराल्ड लास्की ने फोकस किया है या उसका योगदान दिया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस देश में दोहरी या दोहरी नागरिकता के साथ सरकार का संघीय स्वरूप है? ऑप्शंस हैं आपके भारत, यूएसए, यूके, स्विट्जरलैंड। तो इसका सही आंसर क्या है? यूएसए। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है क्योंकि यूएसए में जो है वहाँ फे, फेडरल स्वरूप अपनाया गया है सरकार का, वहाँ दोहरी नागरिकता है। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट का है और दूसरा जो है जिस भी स्टेट से आते हैं लोग उसका है। और वहाँ पे ये भी है कि जो संघीय प्रणाली जो अपनाया गया है यानी फेडरल सिस्टम, उसमें क्या राज्यों को स्वायत्तता प्रदान की गई है, ठीक है, और वहाँ के राज्यों के अपने अलग अलग संविधान भी हैं। Next question number six, Lucian Pye के अनुसार निम्नलिखित में से राजनीतिक विकास के संकट सॉरी राजनीतिक विकास के कौन से संकट हैं? पहला है अस्मिता का संकट, वैधता का संकट, वितरण का संकट, भ्रष्ट राजनीतिक प्रक्रिया का संकट। अब इसमें देखिए ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं कि पहली बात तो हम यह ध्यान देंगे कि जो लूशियन पाई ने जो राजनीतिक विकास की विचार दिया है या संकल्पना दिया है उसमें इनका नाम तो अग्रणी है और उन्होंने राजनीतिक विकास के संकट के लिए सबसे पहले अस्मिता के संकट की बात कही है।
वैधता के संकट की बात कही है, वितरण के संकट की बात कही है, लेकिन वो कहीं पे भी भ्रष्ट राजनीतिक प्रक्रिया के संकट की बात नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से आपका आंसर जो है सी हो जाए, सॉरी बी हो जाएगा, पहला, दूसरा और तीसरा। और उन्नीस में इस विषय पर जो लूसियन पाई ने गंभीर रूप से सोचना भी आरंभ कर दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन है आपके प्रियम्बल्स, मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, आपदा के प्रावधान में। और यहाँ पे आपको बताते चले कि आप लोग भी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए और कमेंट करके बताइए कि आप पचास में से कितना क्वेश्चन सही हुआ, कितना गलत हुआ, और इससे बेहतर रिवीजन आपका नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे सही आंसर आपका हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और कमेंट करके बताइए कि यह किस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है। और राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, राज्य को यह निर्देश देते हैं कि वह लोगों के कल्याण के लिए योजनाएं बनाते समय जितनी भी जो सिद्धांत या पॉइंट्स राज्य के नीति निर्देशक तत्व में दिए गए हैं उसको ध्यान रखें और उन्हें लागू करने के लिए भी सरकार की जिम्मेदारी है कि वह आवश्यक कदम उठाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय संविधान के किस संशोधन में सरकार में मंत्रियों की संख्या कम करने का उल्लेख किया गया है? ऑप्शन है आपके पचासीवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन, इक्यानवा संशोधन, बानवा संशोधन, यानी फिफ्टी टू। सही आंसर है आपका इक्यानवा यानी नाइन्टी वन अमेंडमेंट में यह प्रावधान किया गया था और इसमें जो है यह अमेंडमेंट जो है 2003 में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस में से अहिंसात्मक प्रतिरोध के सिद्धांत का जनक कौन है? महात्मा गांधी, अरविंदो घोष, जवाहरलाल नेहरू, रविन्द्रनाथ टैगोर। सही आंसर अरविंदो घोष है। अरविंदो घोष के इस सिद्धांत को निष्क्रिय प्रतिरोध का विचार भी कहा जाता है और यह विचार अरविंदो घोष ने भारत की स्वाधीनता का उपदेश देते समय दिया था और उनका तात्पर्य था निष्क्रिय प्रतिरोध से तात्पर्य गांधी जी का जो अहिंसक आंदोलन था उससे भिन्न था और वह अहिंसक उनके अनुसार, अरविंदो के अनुसार अहिंसक आंदोलन होना चाहिए, लेकिन जो अंग्रेजों के दमन की स्थिति में हिंसा का प्रयोग आवश्यक है। तो इस विचार को लेकर के उन्होंने कहा था कि अगर हम, अगर अन्यथा यह कायरतापूर्ण कार्य समझा जाएगा कि अगर हम सरकार की सहायता मतलब करने लगे, जैसे उनका मानना था कि हम सरकार की सहायता से इनकार करें, यह निष्क्रिय प्रतिरोध का विचार था। दूसरा था कि सरकार को कर अदा करने से मनाही कर दें, यह विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करें, यह सब उनके अहिंसात्मक प्रतिरोध के सिद्धांत का हिस्सा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, लोक प्रशासन उन क्रियाओं या ऑपरेशंस को कहते हैं जिनका उद्देश्य लोक नीति को लागू करना होता है। यह परिभाषा किसने दी है? D Waldo, L D White, L Urwick, W F Willoughby. तो सही आंसर है L D White. L D White ने जो है यह परिभाषा दी है और लोक प्रशासन का जनक जो है वुड्रो विल्सन को माना जाता है। और लोक प्रशासन विषय का जन्म जो है अठारह सौ सत्तासी में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से संगठन के क्लासिकी सिद्धांतों को कहावतें किसने कहा है? ऑप्शंस हैं Henri Fayol, L D White, Herbert Simon, D Waldo. Waldo यहाँ पे होगा। तो सही आंसर है जो हर्बर्ट साइमन है। हर्बर्ट साइमन ने, ने जो है संगठन के शास्त्रीय सिद्धांतों की कटु आलोचना की है और वे जो है कहते हैं कि जो शास्त्रीय सिद्धांत से यह स्पष्ट नहीं होता है कि किस विशेष स्थिति में कौन सा सिद्धांत महत्व देने योग्य है। और वह जो है जब ये प्रशासन यानी लोक प्रशासन में जब सिद्धांत का दौर आया, जिसे स्वर्णिम सिद्धांत का युग भी कहा जाता है, उसके बाद ही जो है यह सिद्धांतों को चुनौती देने लगे और साइमन ने प्रशासन के शास्त्रीय सिद्धांतों को प्रशासन की कहावतें कहते थे मात्र कहा था और वह इस सिद्धांत को मानते ही नहीं थे, मतलब एक तरह से उन्होंने खंड खंडित कर दिया था, खारिज कर दिया था, सॉरी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, सिविल सेवा अस्थायी रूप से वेतन भोगी कुशल पदाधिकारियों की व्यावसायिक संस्था है, यह किसने कहा है? Hermann Finer, Flex Felix Nigro, Max Weber, O Glenn Stahl. सही आंसर है आपका हरमन फाइनर। हरमन फाइनर ने जो कहा कि सिविल सेवा अस्थायी रूप से वेतन भोगी एवं कुशल पदाधिकारियों की व्यावसायिक संस्था है और उन्होंने कहा कि सिविल सेवा से ऐसा ऐसी सेवा से है जिनका गठन करने के पीछे देश में शांति और व्यवस्था को बनाए रखना है। नेक्स्ट है, दक्षिण एशिया क्षेत्रीय देशों के संगठन सार्क का अस्तित्व मुख्यतः निर्भर करता है कमजोर देशों के हितों पर, शांति एवं सहयोग पर, निर्णयों के महत्व पर और द्विपक्षीय हितों के मुद्दे पर। सही आंसर क्या है? शांति एवं सहयोग पर। आप लोग कमेंट करके बताइए कि सार्क में कितने सदस्य देश हैं और सार्क की स्थापना दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में कहाँ पे हुआ था, यह आपको कमेंट करके बताना है। और इसका उद्देश्य जो था कि जो सार्क कंट्रीज के बीच में सद्भावना, भाईचारा, सहयोग का नया नया युग की शुरुआत करने के लिए किया गया था। और इसकी जो राजधानी है, सार्क की राज सॉरी उसका जो सार्क का जो हेडक्वार्टर है वह कहाँ पे है? काठमांडू में है। नेक्स्ट, शांति के लिए एक एकता का प्रस्ताव निम्नलिखित में से किसने किया? NAM, NATO, UN, Commonwealth of Nation. सही आंसर है यूएन। विश्व शांति की स्थापना के क्षेत्र में जो महासभा को उपयोगी बनाने का एक महत्वपूर्ण प्रयास जो है 3 नवंबर 1950 को किया गया है। विश्व में शांति स्थापित करने के लिए इसका प्रयास महासभा यानी यूएनओ का जो एक अंग है महासभा, उसके द्वारा किया गया था। और जिस दिन जो है शांति के लिए एकता प्रस्ताव स्वीकार किया गया था वह दिन था 3 नवंबर 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंकटाड के मूल निम्नलिखित को बढ़ावा है, बढ़ाया है और प्रोत्साहित किया है। विवादों को शांतिपूर्ण निपटारा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, युद्ध से बचा, एनपीटी। तो सही आंसर है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अंकटाड जो है मुख्य रूप से व्यापार से संबंधित। नेक्स्ट है कथन और कारण। पहला है, सॉरी क्वेश्चन नंबर 16 है, वैज्ञानिक समाजवाद वर्ग संघर्ष के संदर्भ में इतिहास की व्याख्या करता है क्योंकि, यहाँ पे क्या हम कनेक्ट करेंगे, क्योंकि वर्ग संघर्ष पहले सुपर स्ट्रक्चर में होता है, इसीलिए जो है वैज्ञानिक वर्ग संघर्ष के संदर्भ में इतिहास की व्याख्या करता है। तो दोनों स्टेट में कोई कनेक्शन नहीं है, तो हम इंडिविजुअल देखेंगे कि यह स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो वर्ग वैज्ञानिक समाजवाद वर्ग संघर्ष के संदर्भ में इतिहास की व्याख्या करता है, यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि जो है मार्क्स के अनुसार समाज की प्रगति जो है द्वंद्वात्मक प्रणाली द्वारा होती है और विकास की प्रक्रिया और उसकी अंतिम जो दिशा है, दिशा को निर्धारित करने वाले आर्थिक तत्व होते हैं। इसीलिए जो मार्क्स का कहना था कि पूंजीवाद अपनी कब्र स्वयं खोद रहा है, तो इस संदर्भ में वो कहता है कि वैज्ञानिक समाजवाद वर्ग संघर्ष के संदर्भ में इतिहास की व्याख्या करता है और वर्ग संघर्ष पहले सुपर स्ट्रक्चर में होता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो इस प्रकार से दोनों स्टेटमेंट सही हैं, यानी ऑप्शन बी सही है, है और व्याख्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, बीसवीं सदी, बीसवीं सदी में उत्तरा, बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में पश्चिमी विद्वानों की प्रमुख चिंता समुदाय का विचार रही है। स्थानीय लोग, क्योंकि स्थानीय लोकल यानी विस्मृत और कमजोर हो गया है। देख लेते हैं। इसीलिए बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में पश्चिमी देशों, पश्चिमी विद्वानों की प्रमुख चिंता समुदाय का विचार रही है। तो स्टेटमेंट ए भी सही है और बी भी सही है और दोनों जो है व्याख्या कर रहा है, यानी ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही है। यहाँ पे हम लिख देते हैं ए आर दोनों सही है और व्याख्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, नेक्स्ट है, और इसमें हम आपको बताते चलें कैसे यह सही है कि बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जो है जब पश्चिमी विद्वानों की प्रमुख चिंता का चिंता जो समुदाय का विचार था, तो उस समय जो स्थानीय यानी विश्व कमज़ोर हो गया और आधुनिक राज्य का जो समुदायिक समुदायवादी विचारक या दृष्टिकोण है, जैसे सैंडल है, वालजार है, टेलर है, यह जो है जो विचारक थे इस चिंतन से जुड़े और उन्होंने इस पे अपने विचार दिए। और जॉन रॉल्स और ड्वार्किन जैसे जो उदारवादी विचारक थे उन्होंने विभिन्न प्रक्रियाएँ दी। इस बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बहुत सारे विद्वान इस पर अपने विचार दिए और जो समुदाय पर। तो इस प्रकार यह स्टेटमेंट ए आर दोनों सही है और व्याख्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक विश्ले सॉरी संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक विश्लेषण प्रकार्य और संरचना की संकल्पना के इर्द गिर्द घूमता है, क्योंकि प्रकार्य किसी प्रणाली के कार्यों की अभिरचना के वस्तुनिष्ठ परिणाम के तौर पर परिभाषित किया जाता है। इसीलिए संरचनात्मक प्रकारात्मक विश्लेषण प्रकार और संरचना की संकल्पना के इर्द गिर्द घूमता है। तो दोनों स्टेटमेंट में कोई कोरिलेशन नहीं बन रहा है, तो इस प्रकार इसका आंसर जो है बी हो जाएगा कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं। कि संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम इस बात की व्याख्या कर रहा है कि कौन सी संरचना राजनीतिक व्यवस्था के अंदर कौन से प्रकार्यों का संपादन करती है, और यह उपागम दो प्रमुख धारणाओं पर केंद्रित है, एक संरचना है और दूसरा जो है प्रकार्य है। तो प्रकार्य जो है प्रेक्षित परिणाम होती है जो किसी व्यवस्था के अनु, अनुकूल या पुनः समायोजन की व्याख्या करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी क्वेश्चन नंबर उन्नीस कि अभिजात्य सिद्धांत मध्य और पश्चिमी यूरोप के देशों में प्रजातंत्र के विवेचन या क्रिटिक के तौर पर प्रयोग किया गया, इसी क्योंकि प्रत्येक प्रजातांत्रिक समाज में अल्पसंख्यक शासन करते हैं, इसीलिए ये जो है अभिजात सिद्धांत जो है मध्य और पश्चिमी यूरोप के देशों में प्रजातंत्र के विवेचन के तौर पर प्रयोग किया। दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन दोनों में कोई कोरिलेशन नहीं बन रहा है, क्योंकि प्रजातांत्रिक समाज में जो है हमेशा जो है लोकतंत्र में जो है अल्पसंख्यक का शासन होता है और कुछ लोग मिल करके ही शासन करते हैं। अभिजात शब्द का प्रयोग जो है उन्नीस सॉरी अट्ठारह सौ तेईस में सर्वप्रथम किया गया था, और लेकिन इस शब्द का ब्रिटेन अमेरिका में अधिक प्रयोग जो है 1930 के दशक के बाद से शुरू हुआ। और लोकतंत्र में भी जो है राज्य व्यवस्था पर वास्तविक रूप से नियंत्रण जो है अल्पसंख्यक उच्च वर्ग का ही होता है, और यही जो है अभिजन या इलीट वर्ग कह सकते हैं या अभिजात्य होता है। प्रजातंत्र में भी वही कि ऐसा नहीं है कि प्रजातांत्रिक शासन व्यवस्था में जो है जनता ही कुछ लोगों को चुन करके उन्हें सत्ता सौंपती है और वही जो है एक उच्च वर्ग होता है, या मतलब कह सकते हैं कि कुछ लोग मिल करके शासन का संचालन करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद भारत में साझा सरकार का प्रयोग सफल रहा।
क्योंकि एक दलीय प्रधानता की प्रणाली का असफ, असफल होना, इसीलिए जो है 1977 के बाद भारत में साझा सरकार का जो है प्रयोग सफल रहा। तो दोनों दोनों स्टेटमेंट सही है और आर जो है एक ही सही व्याख्या कर रहा है। कैसे? जब 1977 के बाद गठबंधन का सरकार बना और कांग्रेस को विभिन्न जो क्षेत्रीय दलों से चुनौती मिलने लगी और कांग्रेस की जो दलीय प्रधानता जो एक दल का आज़ादी के बाद से चला आ रहा था, वह धीरे धीरे कम होने लगा और क्षेत्रीय दल जो थे वह बहुत सारे क्षेत्रीय दल उभर करके आए और वह जो है जो केंद्र में बैठी कांग्रेस को चुनौती देने लगे और अपने जो समाज के उत्थान के लिए जो मांग करने लगे और वह उन्होंने बहुत जो मध्यम वर्ग था उसको लामबंद करके एक सरकार का निर्माण भी किया। तो इसीलिए जो जो है उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद क्या हुआ कि कांग्रेस का जो एक छत्र शासन चला आ रहा था वो ख़त्म हो गया और साझा सरकार का प्रयोग जो है सफल रहा। यह दोनों सही है और व्याख्या कर रहा है हम। आप क्योंकि और इसलिए लगा करके स्टेटमेंट को देख सकते हैं, दोनों एक दूसरे से कोरिलेट हो रहे हैं और यही एक तरीका है। जैसे कि 1977 के बाद जो है भारत में साझा यानी गठबंधन सरकार का प्रयोग सफल रहा है, क्योंकि क्योंकि क्यों सफल रहा है? क्योंकि कांग्रेस जो आज़ादी के बाद से एक दल का शासन रहा वह जो है जनता को संतुष्ट करने में असफल रही, तब जो है गठबंधन की सरकारें बनी 1977 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, कथन उन्नीस सॉरी इक्कीस है। 1970 के दशक में सभी प्रकार का सामाजिक एक के समाज का चरित्र एक सा है, धर्म क्योंकि धर्म भाषा धर्म और जाति का चुनाव में लाभ के लिए प्रयोग हो रहा है। स्टेटमेंट इसका है डी, ऑप्शन डी जो है इसका सही है, यानी कि कथन एक गलत है और आर जो है सही है। देख लेते हैं ये कैसे सही है। ये 1970 के दशक में सभी प्रकार के सामाजिक के समाज का चरित्र एक सा था, ऐसा नहीं है क्योंकि भारत में जो है डाइवर्सिटी विविधताओं का देश है। भारतीय समाज जो है विभिन्न तरह की विविधताओं से भरा हुआ है, तो एक तरह का समाज तो था ही नहीं। लेकिन कारण देख लेते हैं तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ये गलत है। भाषा धर्म जाति का चुनाव में लाभ के लिए उपयोग हो रहा है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि आज के समय में जो है भाषा धर्म और जाति का चुनाव में जो राजनीतिक दल हैं इसका लाभ उठा रहे हैं और उपयोग भी कर रहे हैं। और भारतीय समाज जो विभिन्न तरह की विविधताओं से भरा हुआ समाज है और यहाँ जाति वर्ग इत्यादि के आधार पर विविधता है और चुनाव के दौरान जो है राजनीतिक दल इसी विविधता का फ़ायदा उठाकर वोट प्राप्त करने की कोशिश करते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस, पद सोपान यानी हायरार्की प्रशासन में मानव संबंधों को कई प्रकार की हठधर्मिता की ओर ले जाता है, क्योंकि अधिक्रम प्रशासनिक संगठन में संशक्ति को बनाए रखने का साधन है। इसीलिए ऐसा नहीं, स्टेटमेंट इसका भी डी सही है, ए गलत है और आर सही है। कैसे है, यहाँ पे क्या कहा गया है कि पद सोपान यानी हायरार्की प्रशासन में मानव संबंध को कई प्रकार की हठ धर्मिता की ओर ले जाता है। ऐसा नहीं है कि प्रशासन जो है रिजिडिटी नहीं होता है प्रशासन में, वह लचीला होता है। पद सोपान प्रणाली से क्या आशा है कि एक निम्न स्तर पर उच्चतर का शासन। इसका तात्पर्य क्या है कि पद सोपान मतलब निम्नतर, निम्न जो कर्मचारी है उस पर उच्चतर का शासन। इससे संगठन में क्या होता है, समन्वय आता है, न कि हठ धर्मिता आता है। अब पद सोपान का जो शाब्दिक अर्थ कहते हैं श्रेणीबद्ध प्रशासन कहा जाता है, जिसका मतलब है कि निम्नतर या उच्चतर का शासन अथवा नियंत्रण। इस अर्थ में जो है प्रत्येक उच्च अधिकारी अपने तत्कालीन निम्न अधिकारी को आज्ञा देता है, इसको पद सोपान कहते हैं। तो यह स्टेटमेंट जो गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे समन्वय होता है पद सोपान में, न कि हठधर्मिता। तो यह ये गलत हो गया। डी अधिक्रम प्रशासनिक संगठन में सत्संग यानी कोहेरेंस को बनाए रखते हैं, तो यह जो है स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार ए सही है, ए गलत है और आर सही है। नंबर तेईस है, लोक प्रशासन लाभ के उद्देश्य से पूर्णतः मुक्त नहीं है, यह स्टेटमेंट सही है। दूसरा है कारण, क्योंकि सरकारी कार्यकलापों का मुख्य उद्देश्य समाज कल्याण को प्रोत्साहित करना है, तो यह भी सही है। दोनों स्टेटमेंट सही है पर इसका व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट है, उत्तर शीत युद्ध में निर्गुट राष्ट्रों का संगठन अभी भी प्रासंगिक है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि नैम की प्रासंगिकता अभी भी बनी हुई है शीत उत्तर शीत युद्ध के बाद भी। निकट भविष्य में कुछ विकासमान राष्ट्र प्रमुख स्थिति में रहेंगे, तो दोनों स्टेटमेंट सही है पर इसकी व्याख्या नहीं है। इसका भी बी होगा, इसका भी बी होगा। उत्तर शीत युद्ध काल में जो है निर्गुट राष्ट्रों का संगठन अभी भी प्रासंगिक है, क्योंकि इसे अब असुरक्षा उभय पास के तहत आतंकवाद, अतिवाद और अन्य जो आंतरिक सुरक्षा से निपटना और ऐसी की गई कई भविष्यवाणी सत्य प्रतीत होती हैं कि विकासशील राष्ट्र विश्व व्यवस्था में जो है प्रमुख स्थिति में होंगे, क्योंकि भारत और चीन जो है उसी की ओर अग्रसर हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत और चीन दोनों ने इक्कीसवीं सदी में एक संरचनात्मक एवं सहयोग के संबंध का मार्ग अपनाया है और चीन ने, क्योंकि चीन ने पाकिस्तान की परमाणु नीति का विरोध किया है।
यहाँ पे ऐसा नहीं है चीन ने पाकिस्तान के परमाणु नीति का विरोध नहीं किया, ये स्टेटमेंट आर तो सीधा सीधा गलत है। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर जो है सी हो जाएगा, ए सही है पर आर गलत है। भारत और चीन दोनों ने इक्कीसवीं सदी में एक रचनात्मक एवं सहयोग के संबंध में मार्ग अपनाया, जिसे पंचशील कह सकते हैं, या इक्कीसवीं सदी में भारत एवं चीन के संबंध मजबूत हो रहे हैं। आज इसके बीच में जो है द्विपक्षीय व्यापार सत्तर अरब डॉलर के आसपास पहुंच गया है, मतलब इस यह जो अमाउंट है घटता बढ़ता रहे, जो कि किसी अन्य देश से अपेक्षित सर्वाधिक है। नेक्स्ट है कालानुक्रम बताना है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। सबसे पहले सप्तांग सिद्धांत, फिर है संरक्षण, ये इसका क्रम बताना है ये कब कब आया। निम्नलिखित संकल्पनाओं सिद्धांतों के अस्तित्व में आने को कालानुक्रम में रखिए। सप्तांग सिद्धांत, संरक्षण का सिद्धांत, अहिंसात्मक विरोध, सत्याग्रह। तो सबसे पहले सप्तांग सिद्धांत किसने दिया था? तो कौटिल्य ने दिया था। यानी सबसे पहला जो हमारा हो जाएगा वह पहला हो जाएगा। तो सबसे ऑप्शन में हम देख लेते हैं, तो ओनली ए में जो दिया है वो पहला दिया है। तो ऐसे तो सीधे आंसर ए आपका निकल जाएगा, लेकिन नेक्स्ट भी देख लेते हैं। दूसरे पे आ जाएगा संरक्षण का सिद्धांत, अहिंसात्मक विद्रोह जो है गांधी का है, असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन को कहा जाता है। तो यह जो है गांधी जी द्वारा दिया गया है। पहला जो है कौटिल्य का है, कौटिल्य, और सत्याग्रह भी जो है यह गांधी के द्वारा दिया गया है। तो इस ये स्टेटमेंट जो है पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी ए सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, निम्न नीचे लिखित पुस्तकों के प्रकाशन को कालक्रम में रखिए। पहला है अ ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, दूसरा है ideal of humanity, multicultural citizenship और liberal theory of minority rights, new humanism. तो देख लेते हैं अ ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स किसकी है, यह जो है लास्की की है, यह पुस्तक जो है लास्की की है। दूसरा है आइडियल ऑफ ह्यूमैनिटी, यह है जो अरविंदो की पुस्तक है, ठीक, अरविंदो, अरविंदो की है। अब मल्टी कल्चरल सिटीजनशिप जो है बिल किमलिका की है और न्यू ह्यूमैनिज्म जो है एम एन रॉय की है। तो इसका क्रम क्या होगा, ये सबसे पहले जो है लास्की आते हैं, पहला कहाँ बी में है और डी में है, तो यह दोनों एलिमिनेट हो गया। दूसरा है आइडियल ऑफ ह्यूमैनिटी, यह जो अरविंदो का है, तो यह लास्की के बाद अरविंदो आ जाएंगे। मल्टी कल्चरल सिटीजनशिप यह बिल, बिल किमलिका है, यह बहुत बाद की विचारक हैं। और सबसे लास्ट में न्यू ह्यूमनिज्म यानी Aurobindo sorry M N Roy का है। तो इस प्रकार जो आंसर हो जाएगा वह डी हो जाएगा, पहला, दूसरा, सॉरी चौ मल्टीकल्चरिज्म के पहले जो आ जाएगा नियो ह्यूमनिज्म, फिर लास्ट में जो है मल्टीकल्चरल सिटीजनशिप, तो यह डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कार्ल ड्यूस के संचार सिद्धांत में निम्नलिखित चार संख्यात्मक क्वांटिटेटिव कारकों फैक्टर्स को सही कालानुक्रम में रखिए। लेग, लोड, लीड, गेन। तो सही कालानुक्रम क्या है? सबसे पहले आ जाएगा लोड, फिर आ जाएगा लेग, यानी कि पहले सबसे पहले दूसरा, उसके बाद पहला, ठीक। तो ये सारे एलिमिनेट हो गए ऐसे देखा जाए तो। उसके बाद चौथा एल एल जी एल, इसको ऐसे याद कर सकते हैं, लोड, लेग, गेन और लीड। लीड जो है सबसे लास्ट में आएगा। लोड मतलब भार। चार परिणात्मक तत्व कौन कौन से हैं कार्ल ड्यूस द्वारा जो संचार के सिद्धांत के रूप में दिए गए हैं। लोड मतलब भार, उसके बाद लेग पश्चात, और अभिलाष यानी गेन करना, कुछ प्राप्त करना, और लीड मतलब जब हम कुछ प्राप्त करेंगे तभी तो हम अग्रता यानी किसी चीज़ को लीड करेंगे। नेक्स्ट है question number twenty nine, Kenneth Arginsky के अनुसार एक विकासशील समाज को नीचे दिए गए विकास के चार चरणों से गुजरना पड़ता है। ऑप्शन है राजनैतिक एकीकरण, रा, राष्ट्रीय जन कल्याण, औद्योगिक औद्योगिकीकरण, प्रचुरता। तो सही क्रम क्या है? सबसे पहले आ जाएगा आदिम, आदिम एकीकरण या राजनैतिक एकीकरण। आदिम एकीकरण की राजनीति को ही राजनैतिक एकीकरण कहते हैं। तो सबसे पहले ए आ जाएगा, यानी चारों में ए दिया हुआ है। फिर आ जाएगा, अगर हम एकीकरण कर लेंगे फिर हम औद्योगिकरण की राजनीति यानी औद्योगिकरण का विकास करेंगे। तो ए के बाद तीसरा यानी सी में तीसरा दिया है, बी में दिया, तो ये एलिमिनेट हो गया और ये भी एलिमिनेट हो गया। नेक्स्ट है, अगर हम किसी चीज़ का जब औद्योगिकीकरण कर लेंगे तो उसके बाद क्या होगा, तब हम एक राष्ट्रीय जन कल्याण के लिए का चरण आएगा जिसमें हम जन कल्याण की योजनाओं को लागू करने की कोशिश करेंगे। तो उसके बाद आ जाएगा दूसरा, पहला, दूसरा, तीस, सॉरी पहला, दूसरा, तीसरा और दूसरा, फिर लास्ट में चौथा आ जाएगा यानी प्रचुरता। तो सी भी कट हो जाएगा, ऑप्शन बी जो है सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यक्तियों में लोकसभा स्पीकर के रूप में कार्य करने वाले को कालाक्रम में व्यवस्थित करिए। सबसे पहले संजीवा रेड्डी, Hukum Singh, Somnath Chatterjee, P S Sangma. इनका वो देख लेते हैं, सॉरी, कालक्रम क्या है। तो सबसे पहले जो है हुकुम सिंह, यानी कि दूसरा दो सी में दो दिया तो सीधे आंसर आपका है कि सी हो जाएगा। उसके बाद जो है संजीवा रेड्डी, सोमनाथ पी एम संगमा और सोमनाथ चटर्जी हैं। नेक्स्ट, भारत के संविधान में निम्नलिखित को किस कालक्रम में रखा गया है? यानी कि यह अनु आर्टिकल के क्रम में हमें इसे अरेंज करना है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, राज्य का नाम परिवर्तन, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन, आईएएस और आईपीएस के बारे में उल्लेख। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं आर्टिकल थ्री में जो है राज्य के नाम का परिवर्तन दिया गया है। तो सबसे पहले आपका पहला हो जाएगा दूसरा, यानी कि बी डायरेक्ट आपका आंसर पता चल गया। लेकिन नेक्स्ट देख लेते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है अनुच्छेद 25 से 28 में दिया गया है। आईएएस और आईपीएस के बारे में उल्लेख अनुच्छेद जो है 312 में दिया गया है, 312 में। और राष्ट्रपति शासन लगाने का जो है अनुच्छेद 356 है और यह जो है अनुच्छेद 25 से लेकर के 28 तक में धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। तो सही क्रम दूसरा, पहला, चौथा और तीसरा हो जाएगा। नेक्स्ट है, निर्णय लेने के निम्नलिखित चरणों में किस क्रम में रखेंगे? यानी निर्णय लेने के क्रम को हम तो सबसे पहले किसी समस्या की पृष्ठभूमि की जानकारी, ठीक, फिर समस्या का निर्धारण, विकल्पों का निर्धारण, विकल्पों का पहचान। तो सबसे पहले आ जाएगा आपका पहला आ जाएगा। अगर हम जब निर्णय लेंगे तो सबसे पहले जो समस्या है उसकी पृष्ठभूमि की जानकारी लेंगे तो सबसे पहले पहला ही आ जाएगा। तो पहला किसमें दिया हुआ है आपका, ए में दिया हुआ है और डी में दिया हुआ है, ठीक। फिर उसके बाद जब हम समस्या की पृष्ठभूमि को जान लेंगे तो हम देखेंगे कि समस्या को आइडेंटिफाई करेंगे क्या क्या समस्याएँ हैं। तो पहले के बाद दूसरा आ जाएगा, तो यानी आपका नहीं सॉरी इसका आंसर हो जाएगा बी होगा, सॉरी इसका आंसर बी होगा। ए, सबसे पहले जो है समस्या का निर्धारण करेंगे, फिर उस ये समस्या है, फिर उसकी पृष्ठभूमि की जानकारी प्राप्त करेंगे, फिर उसके बाद जो है विकल्पों की पहचान करेंगे और फिर उसके बाद जब विकल्प पहचान ले जाएंगे फिर उसमें विकल्प को छांट करके विकल्प का चयन करेंगे या निर्धारित करेंगे कि ये विकल्प होना चाहिए। तो निर्णय लेने का सही चरण मुख्य रूप से क्या होता है कि जो उद्देश्य का निर्धारण करना, फिर समस्या की व्याख्या करना और समस्या का विश्लेषण करना, फिर वैकल्पिक जो समाधान का विकास करना और विकल्पों की छंटनी करना और सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चयन करना। अगर मान लीजिए विकल्प निर्धारित करें तो उसमें से भी जो हमारा बेस्ट है उसको चयन करना। नेक्स्ट है, लोक प्रशासन के अध्ययन के निम्नलिखित उपागम किस क्रम में विकास, किस क्रम से विकास हुई? थोड़ा इसमें हिंदी ऐसे इधर उधर दे दिया है, किस क्रम से विकास हुआ होना चाहिए। पहला है क्लासिकी उपागम, व्यवहारवादी उपागम, मानव संबंधों का उपागम, नीति उपागम। तो सबसे पहले जो आ जाएगा क्लासिकी सिद्धांत, सॉरी क्लासिकी सिद्धांत नहीं, क्लासिकी उपागम। तो ए में आपका पहला दिया हुआ है, बी में दिया है और डी में भी दिया है, यानी कि सी कट हो जाएगा। फिर दूसरा है व्यवहारवादी उपागम, ठीक नहीं, उस दूसरे नंबर पे आ जाएगा आपका मानव संबंध उपागम। तो क्लास की उपागम के बाद आ जाएगा मानव संबंध उपागम, तो यानी एक के बाद तीसरा आ जाएगा, तो यानी बी कट हो गया, अब बचा डी। फिर हम देखेंगे कि जब मानव संबंध उपागम आ जाएगा तो उसके बाद जो है व्यवहारवादी उपागम आया और फिर सबसे लास्ट में जो है नीति उपागम आया। नेक्स्ट है भारत चीन संबंधों में निम्नलिखित घटनाओं का में कालक्रम में रखिए। सबसे पहले दलाई लामा का भारत में प्रवेश, उसके बाद दूसरे पे है भारत द्वारा चीन पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को मान्यता देना, फिर पंचशील समझौता, फिर भारत चीन के द्वैत संबंधों की पचासवीं वर्षगांठ। तो सबसे पहले हुआ भारत द्वारा जो है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को मान्यता देना है, यानी कि दूसरा, तो सीधे आपका आंसर बी हो जाएगा, इसमें पहले ही दूसरा दिया हुआ है। फिर उसके बाद जो है पंचशील समझौता हुआ, फिर उसके बाद जो है भारत में दलाई लामा का भारत में प्रवेश, और सबसे लास्ट में जो है भारत चीन के द्वैत संबंधों की पचासवीं वर्षगांठ। भारत और चीन न केवल जैसे पड़ोसी राष्ट्र हैं, बल्कि इसमें प्राचीन काल से ही जो सांस्कृतिक संबंध भी चले आ रहे हैं। और इसका क्या है, इस इतिहास भी साक्षी है कि दोनों एक साथ स्वतंत्र भी हुए। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हुआ और उधर उन्नीस सौ उनचास में जो है चीन स्वतंत्र हुआ था। नेक्स्ट, निम्नलिखित का सही कालक्रम पहचानिए। मास्ट्रिच, एनपीटी, बेलग्रेड परिषद, साल्ट।
तो सबसे पहले जो है उन्नीस सौ इकसठ में जो है बेलग्रेड परिषद हुआ, फिर एनपीटी उन्नीस सौ अड़सठ में आया, यानी तीसरा, फिर उसके बाद दूसरा, यानी तीसरा और दूसरा ये हो गया बी, यानी डी गलत हो गया, ए भी गलत हो गया। फिर आया सॉल्ट, यानी उन्नीस सौ इकहत्तर में सॉल्ट जो है उन्नीस सौ सॉरी बहत्तर में आया था, इकहत्तर में नहीं बहत्तर में। फिर मास्ट्रिच संधि जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो सबसे लास्ट में जो आया वो मास्ट्रिच संधि आया। तो सही आंसर आपका बी हो जाएगा, सही आंसर जो है बी होगा। नेक्स्ट, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। पावर, इंटरनल कॉन्शसनेस, मूल्यों का बाध्यकारी वितरण और प्रिजन डायरी। इधर दिया ग्रीन, ईस्टर्न, मैकियावेली, ग्रामसी। तो पावर यानी शक्ति की बात कौन करता है? मैकियावेली। इंटरनल कॉन्शसनेस यानी कि आंतरिक चेतना की बात ग्रीन करते हैं, ठीक। फिर मूल्यों का बाध्यकारी वितरण जो है इसकी बात जो है ईस्टर्न ने किया है और प्रिजन डायरी जो है ग्रामसी की से रिलेटेड है। तो सबसे पहले ए का जो है तीसरा, यानी सीधे सीधे आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, संत अगस्टाइन, संत अगस्टाइन इन्होंने दिया है टू स्वाड, दो तलवारों का सिद्धांत, इसको बोलते हैं दो तलवारों का सिद्धांत। Mao lets hundred flower bloom, M N Roy colonial thesis, Aurobindo in e evolution, evolution की बात किया है। तो सबसे पहले ए का चौथा यानी सीधे आंसर सी हो जाएगा आपका। ए का चौथा, बी का दूसरा, सी का ती, सॉरी बी का पहला, सी का दूसरा और डी का तीसरा। नेक्स्ट, नीचे लिखे युग्मों का सही मिलान किसमें हुआ है? ऑप्शंस हैं आपके रॉबर्ट डहल, हू गवर्न्स, गलत है।
T B Bottomore elites and society, ये भी गलत है, सही है आपको चूज करना है, ये भी गलत है, ये भी गलत। David Easton the political system, ये सही है। और लूशियन पाई का राजनीतिक विकास के स्तर, तो यह गलत है क्योंकि यह जो से है आर्गेंस्की से रिलेटेड है। और डेविड ईस्टन का जो द पॉलिटिकल सिस्टम से संबंधित है और उन्होंने व्यवस्था सिद्धांत भी दिया हुआ है। और तुलनात्मक राजनीति में व्यवस्था की जो अवधारणा का प्रयोग जो है करने वाले विद्वानों में ईस्टन का नाम जो है अग्रणी है। और उन्नीस सौ तिरपन में इनकी पुस्तक भी थी द पॉलिटिकल सिस्टम, और उसमें राजनीति विज्ञान को एक सामान्य व्यवस्था सिद्धांत का निर्माण का विचार भी प्रस्तुत किया है। नेक्स्ट है राजनीतिक संप्रेषण, तो राजनीतिक संप्रेषण कार्ल ल्यूइस से है। डिपेंडेंसी, डिपेंडेंस यानी निर्भरता एजी फ्रैंक। जनता का मस्तिष्क यानी मास माइंड जो है रॉबर्ट मिचेल्स। ठीक, तीन स्तरों पर राजनीतिक विकास के चिन्ह जो है लूशियन पाई, जो हम पीछे भी पढ़े अस्मिता का संकट और जो तीन तरह के वैधता का संकट, इस सब की बात जो है लूशियन पाई ने किया हुआ है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा ए का चौथा, यानी सही आंसर पहला हो जाएगा, बी का दूसरा, सॉरी बी का पहला, सी का तीसरा, डी का दूसरा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारतीय, इसमें सूची वन सूची टू को मिलान करना है और यह जो है एक तरफ राजनीतिक दल दिया है, दूसरी तरफ स्टेट का नाम दिया है। तो राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय लोक दल यह जो है हरियाणा राज्य से संबंधित है। टीएमसी यह जो है पश्चिम बंगाल और जेडीयू बिहार और टीआरएस जो है आंध्र प्रदेश। तो इस प्रकार से आंसर जो आपका हो जाएगा वह सी हो जाएगा, ए का चौथा, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का, सॉरी सी का दूसरा, डी का तीसरा। नेक्स्ट है सूची वन को सूची टू से मिलान करना, ये भी है। एक तरफ प्रधानमंत्री या बहुत सारे मतलब घटनाएँ दिए हुए हैं, दूसरी तरफ सन से मिलाना हुआ है। तो पीवी नरसिम्हा राव भारत के प्रधानमंत्री कब बने थे? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में बने थे, यानी ए का चौथा। तो आपका सीधे आंसर सी हो जाएगा, लेकिन बाकी हम देख लेते हैं। बाबरी मस्जिद का गिराया जाना, तो उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। देवी गौड़ा प्रधानमंत्री बने उन्नीस सौ छियानवे में बने और नेहरू जी ने चीन से पंचशील समझौता पर हस्ताक्षर किया था उन्नीस सौ चौवन में। नेक्स्ट, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। कर्मचारी को केवल उच्च अधिकारी से आदेश मिलने चाहिए, तो यह जो है यूनिटी ऑफ कमांड से रिलेटेड है। ए का दूसरा, ठीक। एक प्रशासक कितने अधीनस्थों को निर्देश दे सकते हैं, यानी दे सकते हैं या दे सकता है, तो यह जो है स्पैम ऑफ कंट्रोल से संबंधित है, यानी कि नियंत्रण का दायरा से संबंधित है। दूसरा, तो यानी ए का जो है आपका ए का दूसरा और बी का पहला, यानी आंसर डी हो जाएगा। बाकी तो हम एलिमिनेट कर देंगे। ठीक, नेक्स्ट भी देख लेते हैं। उच्च पदस्थ और अधीनस्थ कर्मचारियों के संबंध दायित्वों के विभिन्न स्तरों पर, तो हायरार्की यानी पद सोपान अधिक्रम से रिलेटेड है। एक समान उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वर्ग के प्रयासों का व्यवस्थित क्रम, तो समन्वय या संयोजन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरालीस, नीचे लिखे युग्म में कौन सा युग्म ठीक नहीं मिलाया गया है, यानी कौन सा स्टेटमेंट जो है मतलब मिलान जो है गलत है। तो क्लास की संरचना सही है, ये सही है। मानव संबंध जो है अनौपचारिक संबंध है, ये भी सही है। व्यवस्था सिद्धांत सिस्टम यानी पर्यावरण, ये भी सही है। यानी वैज्ञानिक प्रबंधन या संगठन के चौदह सिद्धांत, ये फ्योल से रिलेटेड है। यह स्टेटमेंट डी जो है गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौवालीस, मार्ग सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। मार्गन थाउ, एक तरफ राइटर दिया हुआ है, दूसरी तरफ उससे संबंधित विषय दिए हुए हैं। तो मार्गन थाउ राष्ट्रों के बीच राजनीति यानी पॉलिटिक्स अमंग the nation इनकी पुस्तक है। E H Carr twenty years the twenty years crisis यानी बीस वर्षों का संकट, केनेथ वाल्टेस अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का सिद्धांत और सेलिंग का जो है संघर्ष युक्त संघर्ष की युक्ति स्ट्रेटजी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट से, यानी आपका आंसर जो है सी हो जाएगा। यानी ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का दूसरा और डी का पहला। नेक्स्ट है सूची वन और टू को मिलान भी करना है। एक तरफ ऑर्गेनाइजेशन का नाम दिया है, दूसरी तरफ उसका शॉर्ट फॉर्म दिया है और दूसरी तरफ उसको फुल फॉर्म दिया हुआ है। तो गैट, गैट को क्या कहते हैं? Agreement on tariff and trade.
ठीक, सार्क साउथ एशियन नेशन से संबंधित है, नाफ्टा नॉर्थ अमेरिकन स्टेट से संबंधित है, ट्रिप्स जो है इंटेलेक्चुअल्स प्रॉपर्टी राइट से संबंधित है। तो ए का चौथा, बी का पहला और सी का तीसरा और डी का दूसरा हो जाएगा। इस समय एग्जाम में पैराग्राफ तो पूछ ही रहे हैं, तो इसको हम लोग देख लेते हैं कि कैसे पैराग्राफ को डील करते हैं। जैसे अगर हमें पैराग्राफ को डील करना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। जैसे व्यक्ति अपने हितों के प्रति अनभिज्ञ है क्योंकि उनका क्षेत्र व्यापक है, उनके कठिन विकल्प हैं और शिक्षा के कारण, तानाशाही के कारण। पैराग्राफ पढ़ना शुरू करते हैं। जैसे व्यक्ति की अभिरुचियाँ व्यापक हैं, दरअसल उसमें अभिरुचियों की अपार संभावनाएँ हैं और इन्हें काफ़ी जटिल तरीके से पद के उत्तरोत्तर क्रम में रखा गया है। यहीं पे आपका आंसर मिल गया कि जब क्वेश्चन क्या पूछा था, व्यक्ति अपने हितों के प्रति अनभिज्ञ है। क्या है, व्यक्ति जो है अपने हितों के प्रति अनभिज्ञ है क्योंकि उनका क्षेत्र व्यापक है, उनके कठिन विकल्प हैं और अशिक्षा के कारण तानाशाही के तानाशाही शासन करें। सही आंसर जो है बी है। कैसे है, आप हम पहले ही पैराग्राफ के पहले लाइन में ही दिया है, व्यक्ति अपने हितों के प्रति अनभिज्ञ है क्योंकि, क्योंकि देखिए यहाँ पे दिया ना, इन्हें काफ़ी जटिल तरीके से, इन्हें जो है काफ़ी जटिल तरीके से उत्तरोत्तर क्रम में रखा गया है। तो यहाँ पे जब कहता है व्यक्ति की अभिरुचियाँ व्यापक हैं, और क्यों व्यापक हैं, क्योंकि इसमें जो है कठिन विकल्प दिया है, यानी जटिल तरीका, यानी जो है कठिन विकल्प, यानी वर्ड चेंज कर दिए हैं कि डायरेक्ट ना पूछ करके उसका मीनिंग को आपको समझना है कि मीनिंग में भी आंसर पूछ सकता है कि उस यहाँ पे जटिल तरीका यूज किया, वहाँ पे क्या यूज किया है कि कठिन विकल्प। तो व्यक्ति की अभिरुचियाँ व्यापक हैं क्योंकि उनके कठिन विकल्प हैं, आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चंस क्या है कि मतदान के व्यवहार की समस्या आसान हो गई है क्योंकि मतदाता द्वारा निर्णय लेने की प्रक्रिया का पालन करने के कारण, सैद्धांतिक मुद्दे बहुत कम होने के कारण मतदान मशीनी बन गया है और परिणाम महत्वपूर्ण न होने के कारण। तो देख लेते हैं, आप जो है दो हज़ार सात का जो है पेपर सामने रख करके भी इसको पढ़ सकते हैं। इसमें जैसे स्क्रॉल करने में मतलब समस्याएं आ रही हैं कि क्वेश्चन जा कर के बैक देखना पड़ रहा है, तो हम आगे यहाँ पढ़ते हैं कि जटिल तरीके से पद के उत्तरोत्तर क्रम में रखा गया। दरअसल यह इतना कठिन है क्योंकि इस क्योंकि सॉरी इतना यह इतना जटिल है कि व्यक्ति उसे नहीं समझ पाते कि, कि, कि वह क्या है। और हमारी कला में, भोजन में, यात्रा में विभिन्न विषय विभिन्न सामाजिक क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं जिनकी तुलना व्यक्तिरेक बहुत कम किया जाता है। फिर भी यदि कोई एक व्यक्ति की शक्ति दूसरे व्यक्ति के ऊपर निर्धारित करना चाहता है तो उसे सभी पक्षों पर विचार करना होगा।
अतः शक्ति का विस्तृत विश्लेषण हमें इस क्षेत्र से दूर तक भी भीतर प्रवेश कराता है, लेकिन इसके विपरीत मतदान की स्थितियों में या समितियों के निर्णयों में समस्याओं से सिमटा दिया जाता है, क्योंकि दो विषयों और छोटे मुद्दों या प्रत्याशियों के बीच निर्णय करना होगा। समान प्रक्रिया को प्राथमिकता के आधार पर अपनी पसंद के अनुसार लागू किया जाता है कि है जो अनेक परिस्थितियों में कठिन ही कितना कितनी ही कठिन क्यों ना हो, वह तुलनात्मक रूप से फिर से फिर भी सैद्धांतिक विकल्पों की तुलना में निश्चित रूप से काफ़ी आसान होता है। इन परिणामों की भारी कटौती का प्रमाण इस तथ्य में दिया जाता है कि मतदान के, यहाँ पे देखिए, मतदान के निर्णय से मतदाताओं के पास वास्तविक विकल्प नहीं होता, क्योंकि हमारा क्वेश्चन भी क्या था कि मतदान के व्यवहार की समस्या आसान हो गई क्योंकि मतदान के निर्णय में मतदाता का वास्तविक विकल्प नहीं नहीं होता, क्योंकि प्रत्याशी या दल एक दूसरे एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। उदाहरण के लिए मुद्दे काफ़ी साफ नहीं होते, यह जैसा भी है, लेकिन हकीकत यह है कि निर्णय की प्रक्रिया प्रभावी विकल्प प्रतिबंधित होता है। तो यहाँ पे जो है हमारा क्वेश्चन पूछा था, आप बुक में देखिए, हम बैक जा करके फिर हमको देखना पड़ेगा। इसमें क्वेश्चन पूछा है आपका, आप क्या कर सकते हैं, एक ही बार पांच पांचों का क्वेश्चंस और उसके ऑप्शंस पढ़ सकते हैं, फिर आप जाइए पैराग्राफ पढ़िए और फिर उसके बाद आंसर को आइडेंटिफाई करिए। तो यहाँ पे पूछा है ना, मतदान के व्यवहार की समस्या आसान हो गई क्योंकि मतदाता द्वारा निर्णय लेने की प्रक्रिया का पालन करने के कारण जो है मतदान के व्यवहार की समस्या जो है आसान हो गई। यहाँ पे देखिए, वो जब हम पैराग्राफ पढ़ रहे थे तो वहाँ पे दिया था कि हकीकत में क्या हो गया, निर्णय की प्रक्रिया जो है प्रभावी विकल्प प्रतिबंधित होता है। उसमें ये भी दिया है कि मतदान के निर्णय से मतदाताओं के पास वास्तविक विकल्प नहीं होता है और क्योंकि प्रत्याशी या दल एक दूसरे से मिलते जुलते रहते हैं और उदाहरण के लिए मुद्दे साफ नहीं होते हैं, तो इसलिए जो है क्या हुआ कि मतदाता द्वारा निर्णय लेने की प्रक्रिया का पालन करने के कारण जब मतदाता के व्यवहार की जो समस्याएं थी वह आसान हो गई, क्योंकि समस्या तो मतदाता अपने अनुसार जो है आइडेंटिफाई करके वह निर्णय लेगा। नेक्स्ट है, अब हम तीनों एक ही बार क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। स्टालिन को ऐसा संदर्भित ऐसा क्यों संदर्भित किया जाता है कि मतदान की प्रक्रिया प्रजातांत्रिक है, नियमों की अवहेलना और विरोधियों को धमकाया जाता है, मुद्दे सीमित होते हैं, प्रत्याशी कम होते हैं। नेक्स्ट है, मतदान के नियम अप्रजातांत्रिक क्यों हो? क्योंकि ये, ये मतदाता को बहुत आज़ादी देते हैं, क्योंकि मतदाताओं के विकल्प सीमित नहीं है, क्योंकि यह मतदाता के निर्णय लेने की आज़ादी को प्रतिबंधित करता है, क्योंकि ये निर्णय लेने वालों के हितों की रक्षा नहीं कर पाते हैं। और निम्नलिखित में से कौन एक व्यक्ति की दूसरे व्यक्ति के ऊपर शक्ति निर्धारण में महत्वपूर्ण है? व्यक्ति के सभी स्वार्थ तथा दूसरे क्षेत्र में व्यक्ति की हितों के अनुसरण की चेतना है। व्यक्ति विकल्प व्यवस्था मैकेनिज्म से प्रतिबंधित है। मतदाता की स्थितियों और तथा समितियों के निर्णय पूरी तरह से बदल दिए गए हैं। अब हम पैराग्राफ जहाँ से हम छोड़े थे वहीं से पढ़ेंगे।
यहाँ पे देखिए जो अभी हम पढ़े हैं ना कि मतदान, मतदाता द्वारा निर्णय लेने की प्रक्रिया का पालन करने के कारण जो है मतदाता के व्यवहार की समस्या आसान हो गई थी। देखो निर्णय लेने के से मतदाताओं के पास विकल्प नहीं होता है और वह एक प्रत्याशी या दल एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। ने, नेक्स्ट पढ़ते हैं साधन। साधन के स्तर पर इसे सरलीकृत किया गया, जिसका कारण प्रजातांत्रिक प्रणाली मतदान के नियम तथा जिन्हें निर्णय करने वाली समिति आरोपित करती है, समितियों के निर्णयों का निर्धारण करना दिलचस्प क्यों नहीं है? इसका कारण है कि समितियों पर स्टालिन के समान कोई व्यक्ति हावी हो जाता है, वह समिति के नियमों को दरकिनार करके सदस्यों को धमाका धमका देता है। यदि वे उसके विचारों का समर्थन नहीं करते हैं। लेकिन एक नियमित जनतांत्रिक समिति वह है जहाँ कई नियमों को रीतिपूर्वक पालन किया जाता है, जहाँ नियमों के ऊपर विशेष जोर दिया जाता है, जिसमें एजेंडा किस प्रकार रखा जाता है और उस पर कैसे चर्चा होती है, किस प्रकार मतदान होता है। और मतदान के नियम, उदाहरण बहुमत का मतदान वास्तव में वे हैं जिनमें सर्वहारा वर्ग के विरोध के लिए नियम साफ हो ताकि वह सदस्यों की स्वतंत्रता को बाधित न कर सके, बल्कि सारी प्रविधि सामान्य तंत्र को समान प्रविधि समान तंत्र को समानता प्रदान कर सके। इस प्रणाली को इस नियम में अंतर्विरोध है, इसीलिए दिलचस्प यह बन जाता है कि इन नियमों का निर्णय लेने की प्रक्रिया का पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसका विश्लेषण हो सकता है। विशेष रूप से इस प्रणाली में अंतर्विरोध पहले से ही विद्यमान है, जिससे इस प्रणाली में एक और अधिक सदस्य प्रणाली के संदर्भ में अपने स्वार्थों की अधिकतम पूर्ति कर सके। तो देखिए जहां हम पहले हाईलाइट किए हैं उसमें हमारा क्वेश्चन ये था, बुक में आप दीजिए, स्टालिन को ऐसा क्यों संदर्भित किया जाता है? तो स्टालिन को ऐसा क्यों संदर्भित किया जाता है? क्योंकि नियमों की अवहेलना, यहाँ पे दिया है ना, देखिए इस समितियों पर स्टालिन के साथ कोई व्यक्ति हावी हो जाता है, वह समिति के दरकिनार सदस्यों को धमका देता है। ठीक है, यहाँ पे दिया समितियों के निर्णय का निर्धारण दिलचस्प क्यों? क्योंकि समितियों पर स्टालिन के समान कोई व्यक्ति हावी हो जाता है। ठीक है, फिर इस उसमें जाके देखिएगा हावी हो जाता है और उसमें दिया है कि वह समिति के नियमों को दरकिनार करके सदस्यों को धमका देता है, तो धमका देता है। तो यही जो आपका है, स्टालिन ऐसा क्यों संदर्भित कर रहा है? क्योंकि नियमों की अवहेलना और विरोधियों को धमकाया जाता है। चलिए आप जा कर के आंसर देखते हैं। देखिए स्टालिन को ऐसा क्यों संदर्भित किया जाता है? क्योंकि वह नियमों की अवहेलना और विरोधियों को धमकाया जाता है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, नियमों की अवहेलना समितियों नियमों को दरकिनार यानी अवहेलना कर किया जाता है और सदस्यों को धमकाया जाता है। स्टालिन को ऐसा संदर्भित किया गया। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मतदान के नियम अप्रजातांत्रिक क्यों हैं? ठीक, इसमें देख लेते हैं मतदान के नियम क्यों अप्रजातांत्रिक हैं? क्योंकि ये मतदाता की निर्णय लेने की आज़ादी को प्रतिबंधित करते हैं। यहाँ पे देखिए मतदान के नियम क्यों अप्रजातांत्रिक? क्योंकि मतदाता के निर्णय लेने की आज़ादी को प्रतिबंधित करते हैं। इसका आंसर जो है ये होगा सी। ठीक, तो कैसे सी होगा यहाँ पे देखते हैं। सॉरी सॉरी हाँ यहाँ पे आ जाते हैं। देखिए मतदान समितियों यदि वे अपने विचारों को करते हैं तो यहाँ पे मतदान के नियम और वास्तव में वे जिनके सर्वहारा वर्ग के विरोधियों के लिए साफ हो जाते हैं ताकि वह स्वतंत्रता को बाधित न कर सके और सारी प्रविधियों समान तंत्र को सामान्य तंत्र को समानता प्रदान कर सके। इस प्रणाली के नियम को अंतर्विरोध किया गया। तो यही जो है यहाँ पे क्या कहा गया कि आज़ादी को प्रतिबंधित किया गया। मतदान के नियम अप्रजातांत्रिक है क्योंकि मतदाता के निर्णय लेने की आज़ादी प्रतिबंधित करता है। और मतदान के नियम यहाँ पे दिया है ना, जो मतदान के नियम वास्तव में वे नियम हैं, यहाँ पे वास्तव में ये जो पॉइंट है वास्तव में वे नियम हैं जिनमें सर्वहारा वर्ग के विरोधियों के लिए साफ नियम हो, ठीक, ताकि वह सदस्यों को स्वतंत्रता को बाधित न कर सके। ठीक, तो उसमें क्या दिया है, मतदाता के निर्णय लेने की आज़ादी को प्रतिबंधित जब करता है तो उसे अप्रजातांत्रिक होता है। मतदान के जब नियम क्यों अप्रजातांत्रिक हो जाते हैं, जब मतदाता के निर्णय को की आज़ादी को प्रतिबंधित किया जाता है, तो वही या तो नियम साफ ना हो, उन्हें किसी न किसी तरह से बाधित किया जाता हो, तो वही अप्रजातांत्रिक हो जाता है मतदान के नियम। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी जो है पचास, पचास क्या दिया है देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के ऊपर शक्ति निर्धारण महत्वपूर्ण है? तो इसका आंसर है सी, व्यक्ति विकल्प व्यवस्था मैकेनिज्म से जो है प्रतिबंधित है। ठीक है, क्यों प्रतिबंधित है या ऐसा क्यों है, तो यहाँ पे चले जाएंगे हम पैराग्राफ फर्स्ट में जाएंगे। फर्स्ट में जाकर देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, जिसकी तुलना दिया है ना कि हम वह क्या है कि हमारी कला में, भोजन में, यात्रा में, विषय में, सामाजिक क्षेत्रों में अंतर्गत जिसकी तुलना या व्यतिरेक बहुत कम है। फिर भी यदि कोई व्यक्ति, ठीक, यहाँ पे कह रहा है कि कौन एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की शक्ति के ऊपर निर्धारण करता है, तो व्यक्ति के विकल्प जो है प्रतिबंधित जब हो जाते हैं तो वह एक दूसरे के ऊपर शक्ति को निर्धारित करने की कोशिश करते हैं। यदि कोई व्यक्ति एक व्यक्ति की दूसरे व्यक्ति के ऊपर निर्धारित करना चाहता है, उसे सभी पक्षों पर विचार करना होगा। क्या होगा? सभी पक्षों पर विचार करना होगा, यानी व्यक्ति जो है विकल्प व्यवस्था से को प्रतिबंधित नहीं कर सकता है। तो इस प्रकार से ऐसे आप पैराग्राफ को में भी एलिमिनेट कर करके देख सकते हैं। और सबसे पहले कभी भी पैराग्राफ सॉल्व करिए तो क्वेश्चंस को पहले पढ़िए, फिर उसके बाद से जो है पैराग्राफ पढ़ करके उसके आंसर्स दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप आज का वीडियो आपको अच्छा लगे प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe my channel. Thank you so much. और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियो हम लाते रहें तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.